सभी को मेरा राम राम। लास्ट वीडियो में हमने कोणों की परिभाषाओं के बारे में पढ़ा था। आज भी हम कोणों की परिभाषाओं के बारे में पढ़ेंगे और कोणों को मापने की जो विधियां हैं उसके विषय में हम पढ़ेंगे। तो देरी ना करते हुए आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ते हैं कोणों को मापने की विधियां। तो कोणों को मापने की हम नॉर्मली दो विधियां हम प्रयोग करते हैं। पहली है षाष्टिक विधि, दूसरी है वृत्तीय विधि। एक गतिक विधि भी होती है, जिसको फ्रेंच सिस्टम कहते हैं या उसको हम ग्रेड से मापते हैं। उस विषय में हम ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे क्योंकि हमें जो कमीशन में है अभी तक वो इन दो विधियों के बारे में ही हमें से पूछा गया था। ये प्रश्न, दोनों प्रश्न आए थे दो कमीशन में, एक में षाष्टिक विधि के बारे में पूछा गया था, दूसरे में फिर वृत्तीय विधि के बारे में पूछा गया था। तो इन दोनों पे ही आज हम डिस्कस करेंगे। तो षाष्टिक विधि किसे कहते हैं? षाष्टिक पद्धति में कोणों को मापने की इकाई एक अंश या डिग्री होती है। जैसे कि आप देख रहे हैं सामने एक वृत्त बना हुआ है और वृत्त के चार भाग कर रखे हैं और प्रत्येक भाग जो है वो नब्बे अंश का है, नब्बे डिग्री का है। तो इसका मतलब है कि प्रत्येक भाग के अंदर जो है वो नब्बे डिग्रियां हैं। यदि इसके नब्बे भाग किए जाए तो इसके अंदर एक एक जो भाग को जोड़ा जाए तो ही ये नब्बे अंश बने हुए, नब्बे डिग्री इसकी बनी हुई है। जैसे कि आप देख रहे हैं चित्र में नीचे दिया गया है कि नब्बे डिग्री बराबर एक समकोण है और यदि उस समकोण के साठ बराबर भाग किए जाए, एक डिग्री के साठ भाग किए जाए तो वो बनता है साठ मिनट, और यदि साठ मिनट के फिर आगे साठ भाग किए जाएं तो वो बनते हैं साठ सेकंड। तो ये साठ से जो ये मल्टीप्लाई या डिवाइड होता है ये है षाष्टिक विधि। जैसे कि आप सामने देख रहे हैं ये एंगल बना हुआ है एक सौ पंद्रह डिग्री का। तो इसको दर्शाने के लिए जैसे पंद्रह के बाद ऊपर डिग्री लगी हुई है तो ये इसको दर्शाने का तरीका है। इस तरह हम दिखा सकते हैं कि ये इतने डिग्री का कोण है। जैसे अगली तस्वीर में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एंगल बना हुआ है और ये सत्तर और अस्सी के बीच का कोण है, यहाँ दिखाया नहीं गया, तो ये है सेवेंटी फाइव डिग्री का कोण। तो जैसे आप देख रहे हैं इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं, इसको दर्शा सकते हैं कि षाष्टिक विधि ये है और इस तरह हम इसको बता सकते हैं कि ये कोण इतने डिग्री का है। डिग्री हम इस तरह से इसमें लगा सकते हैं। दूसरा है वृत्तीय विधि। वृत्तीय विधि में कोण को मापने की इकाई को रेडियन कहा जाता है। जैसे कि आप देख रहे हैं चित्र में एक वृत्त बना हुआ है और वृत्त के अंदर कोण बना हुआ है और उस कोण को दर्शाया गया रेडियन से। जैसे वहाँ पे एक एक के ऊपर ऊपर जैसे डिग्री होती थी तो यहाँ सी लिखी हुई है, सी मीन्स ये इसको इसको कहते हैं रेडियन। रेडियन का ये सूचकांक इसका है। इस तरह से इसको हम दर्शा सकते हैं। ये इसको दर्शाने का तरीका है, रेडियन को दर्शाने का ये तरीका है। कुछ हमारे कोण बच गए थे लास्ट टाइम, हमने जो लास्ट वीडियो में हमने परिभाषाएं जो पढ़ी थी उसमें कुछ परिभाषाएं बच गई थी, उन परिभाषाओं पे भी थोड़ी सी नज़र डाल देते हैं। जैसे पहली है शीर्षाभिमुखी कोण। दो प्रतिच्छेदी रेखाओं द्वारा बनाए गए चार कोणों में आमने सामने के कोण शीर्षाभिमुखी कोण कहलाते हैं और वे आपस में बराबर होते हैं। तो जैसे आप चित्र में देख रहे हैं, ये जो चित्र आप देख रहे हैं इसमें आमने सामने के जो कोण हैं, अपने अपने रंग के अलग अलग, एक ही रंग के जो कोण हैं, ये शीर्षाभिमुखी कोण है और ये हमेशा आपस में बराबर होते हैं। उसके लिए आप दूसरी तस्वीर देखिए। इस तस्वीर में आप देख सकते हैं कि जो ऊपर वाला एंगल है वो 146 डिग्री का है, तो नीचे वाला भी 146 डिग्री का ही है। और जो सामने वाले कोण है ये 34 और 34 डिग्री के हैं। तो ये दोनों आपस में बिल्कुल बराबर है और शीर्षाभिमुखी कोण इनको कहते हैं। अगला है केंद्रीय कोण। वृत्त के किसी चाप द्वारा केंद्र पर बनाया गया कोण वृत्त का केंद्रीय कोण कहलाता है। जैसे आप चित्र में देख रहे हैं, एक वृत्त बना हुआ है और वृत्त के अंदर एक कोण बना हुआ है। तो ए ओ सी ये जो कोण बना हुआ है इसको हम कहते हैं केंद्रीय कोण। अगला है संपूर्ण कोण या कंप्लीट एंगल। संपूर्ण कोण का मान 360 डिग्री होता है। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये जो कंप्लीट एंगल बना हुआ है, मीन्स जो आपका वृत्त बना हुआ है, पूरा जो वृत्त होता है वो एक कंप्लीट कोण बनता है। उसको जैसे आप एक सीधी रेखा होती है उसको हम ऋजु कोण बोलते हैं। बस तो सीधी रेखा है, उसको हम आधा रेखा भी ले सकते हैं, किसी तरह की भी रेखा का हम उसमें नाम दे सकते हैं, पर यदि उसको कोण के हिसाब से नापा जाए तो वो 180 डिग्री की जो रेखा होती है उसको हम ऋजु कोण कहते हैं। इसी तरह से ये एक वृत्त बना हुआ है, तो पूरा जो वृत्त होता है यदि हम उसको एंगल के हिसाब से नापते हैं तो उसका अंश माप जो होता है वो 360 डिग्री होता है और इसको बोला जाता है संपूर्ण कोण या कंप्लीट एंगल। अगला है रैखिक युग्म कोण। दो आसन कोण जिनकी भिन्न भुजाओं को विपरीत किरणों किरणें हों, रैखिक युगल कोण कहलाता है। रैखिक युगल कोण दो कोणों का को मिलाकर 180 डिग्री का होता है। यदि देखिए युगल कोण को मिलाया जाए तो ये 180 डिग्री का होता है। जैसे कि आप देख रहे हैं ये एक कोण बना हुआ है, तो ए और बी जो ये कोण बने हुए ये दो कोण हैं, इनको इनको हम कहते हैं रेखिक युगल कोण, इनका जोड़ है और दोनों कोणों को यदि जोड़ा जाए ए और बी कोणों को तो इनका जोड़ होता है 180 डिग्री। तो यदि इस तरह का कोण है इसको हम कहते हैं रेखिक युगल कोण। अगला है अर्धक। यदि एक रेखा किसी कोण को दो भागों में बांटे तो वह रेखा अर्धक कहलाती है। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं एक कोण बना हुआ है और उस कोण के बीच में एक रेखा है जिसमें कि एरो दिखा रहा दिखाया हुआ है, तो वो जो रेखा है वो है अर्धक, क्योंकि वो उस कोण को दो भागों में बांट रही है। अर्धक को हम यदि थोड़ा विस्तार से समझते हैं तो आप चित्र में देखिए कि यदि दो पैरेलल लाइनें हैं और एक तिर्यक रेखा, तिर्यक छेदी रेखा इसको काट रही है, तो अंत्य कोणों का अर्धक एक दूसरे को 90 डिग्री पे काटता है। जैसे कि आप देख रहे हैं एक बी और डी कोण का मैंने नाम दिया हुआ है, तो यदि बी का भी अर्धक लगाएं और डी पे भी अर्धक लगाएं तो दोनों अर्धक जहां आपस में मिल रहे हैं ये कोण बनता है 90 डिग्री का। अगला चित्र देखिए, यदि अंत्य कोणों का अर्धक एक आयत बनाता है, कैसे आयत बनाता है आप देखिए, जैसे हमने पहले समझाया था कि बी और डी के अर्धक है एक साइड के, उधर को सी कोण बन गया, ऑपोजिट साइड भी यदि इनके अर्धक लगाते हैं तो यहाँ जो ए कोण बन रहा है, तो अब यहाँ पे जो आकृति बन रही है ए बी सी डी जो आकृति बनी हुई है ये बनी हुई एक आयत। एक चित्र और समझिए आप, ये जो अर्धक है ये लंबवत रेखा है, दो सीधी लाइनें, तो इसके ऊपर पहले त्रिछेदिक रेखा थी, तिरछी रेखा थी, अब ये सीधी लंबवत रेखा इसमें लगी हुई है। तो ये जो लंबवत रेखा है इससे जो अर्धक बनते हैं उन अर्धक से एक वर्ग बनता है। जैसे आप देख रहे हैं ए बी सी डी जो ये अर्धक हमने लगाए थे, इन अर्धक से जो आकृति बनी है वो बना है हमारा वर्ग। ये आपका आज का हमारा टॉपिक था। कुछ प्रश्न हमने हमारे जो है वो बच गए थे एंगल के, जो लास्ट वीडियो मैंने बनाई थी, और आज हमारा मेन जो फोकस था वो था विधि पे, क्योंकि दोनों जो विधियां हैं, षाष्टिक विधि और वृत्तीय विधि, ये कमीशन में अभी तक जरूर पूछी गई, दोनों विधियां ही पूछी गई। तो ये प्रश्न आपका पक्का होना चाहिए। इसमें से यदि प्रश्न एग्जाम में आता है तो आपका जो है वो पक्का नंबर जो है वो बनना चाहिए, वो नंबर आपका किसी भी तरह से नहीं कटना चाहिए। नेक्स्ट जो वीडियो हम बने हमारी बनेगी वो बनेगी अब त्रिभुज पे, तो हम त्रिभुज पे आगे डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए good bye, thanks for watching my channel drawing study.